Promethazine syrup के बारे में आज हम जानेंगे। यह सिरप मेडिकल स्टोर पे Phenergan syrup के नाम से मिल जाता है। यह सिरप सामान्यतः बच्चों को दी जाने वाली सिरप है। इस वीडियो में हम जानेंगे यह सिरप किस कंडीशन में डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं, किस कंडीशन में यह सिरप बच्चे को नहीं दिया जाता है, इसका प्राइस क्या होता है, इसका डोज क्या होता है, इन सारी बातों को इस वीडियो में हम जानेंगे। यह सिरप एबॉट कंपनी के द्वारा बनाया जाने वाला सिरप है और यह Phenergan के नाम से मार्केट में मिल जाता है। इसकी अगर कंडीशन की बात करें, किस कंडीशन में डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं, चूँकि यह antihistamine syrup है, इसका जो नेचर है वो एंटीहिस्टामिन है, तो इसको एलर्जी के कंडीशन में, जैसे कि अगर किसी बच्चे को किसी मेडिसिन से रिएक्शन हो गया या किसी चीज़ से एलर्जी हो जाता है, तो उस कंडीशन में इस सिरप का यूज़ किया जाता है या डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। इसके अलावे अगर कोई जहरीला छोटा कीड़ा काट लेता है, जैसे मधुमक्खी काट लिया या कोई और छोटा अन्य जहरीला कीड़ा काट लेता है, तो उस कंडीशन में भी इस सिरप का यूज किया जाता है। अगर किसी बच्चे को नींद नहीं आती है या कोई बच्चा सोता नहीं है, तो उस कंडीशन में भी डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं इस सिरप को, जिससे नींद आ जाए बच्चे को और बच्चा सो जाए। या कोई प्रोसीजर होता है, जैसे कि कोई जांच करना हो, जैसे सीटी स्कैन हो गया, एमआरआई हो गया, या कोई अन्य जांच करना हो जिसमें समय लगता हो, तो उस कंडीशन में भी इस सिरप का डॉक्टर के द्वारा एडवाइस किया जाता है, ताकि बच्चा जो है कुछ समय के लिए सो जाए और उसका जांच जो है अच्छे तरीके से हो जाए। उस कंडीशन में भी इस सिरप का यूज़ किया जाता है। इसके अलावे अगर ट्रैवलिंग के समय जो है नोजिया या वोमिटिंग किसी किसी बच्चे को होता है कि कोई बच्चा जो है ट्रैवलिंग करता है, बस या कार में सफ़र करता है, तो उस दौरान जो है नोजिया और वोमिटिंग की समस्या होती है, तो उस कंडीशन में भी इस सिरप का नोजिया और वोमिटिंग से बचने के लिए इस सिरप का यूज़ किया जाता है डॉक्टर के द्वारा। अब इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। अगर किसी बच्चे को यह सिरप दिया जाता है तो उसको साइड इफ़ेक्ट क्या हो सकता है, तो नाक में सूखापन महसूस होना, गले में सूखापन महसूस होना या ज़रूरत से ज़्यादा नींद का आना, इसके अलावा सांस लेने में परेशानी, या चूँकि क्या है ये antihistamine syrup है तो सांस लेने में परेशानी होगी। अगर ऐसा लक्षण आपके बच्चे में अगर दिख रहा है और उसको यह सिरप दिया गया है तो डॉक्टर से संपर्क करें। इसके अलावा यह यह antihistamine syrup है और ये नींद के लिए भी इस सिरप का यूज़ किया जाता है, तो जब भी इस सिरप को देना है तो डॉक्टर के सलाह पे ही देना है और डॉक्टर के गाइडलाइंस पे ही इस सिरप का यूज करना है।
अगर इसके प्राइस की बात करें तो इसके 40 से 45 रुपए की एमआरपी में ये सौ एम एल का जो सिरप है ये इजीली मिल जाता है। इसके अलावा इसका 60 एम एल का पैकेजिंग भी प्लास्टिक बोतल में आता है, वो भी मार्केट में मिल जाता है इजीली। इसके अलावा अगर हम इसके डोज की बात करें तो अगर यह सिरप जो है अगर किसी बच्चे को पाँच एम एल दिया जाता है तो उसमें promethazine की मात्रा जो है फाइव एम जी यानी कि फाइव मिलीग्राम इसका मात्रा होता है। अब जान लेते हैं कि किस कंडीशन में बच्चे को यह सिरप नहीं दिया जाता है। अगर किसी बच्चे को सांस लेने में परेशानी है, सांस से रिलेटेड अगर लंग से रिलेटेड कोई बीमारी है तो उस कंडीशन में इस सिरप को अवॉइड किया जाता है। इसके अलावा हार्ट से रिलेटेड कोई परेशानी है उस कंडीशन में भी इस सिरप को अवॉइड किया जाता है। या सीजर डिसऑर्डर में जो जिस बच्चे को सीजर डिसऑर्डर का हिस्ट्री रहता है उसमें भी इस सिरप को अवॉइड करना चाहिए। और जब भी डॉक्टर अगर इस सिरप को प्रिस्क्राइब करते हैं तो अपने बच्चे की हिस्ट्री डॉक्टर से अवश्य बताएं और सही तरीके से बताएं। जो बच्चे का जो प्रीवियस मेडिसिन का अगर कोई हिस्ट्री रहा हो या इसको कोई क्या हिस्ट्री है इस बच्चे का, हार्ट रिलेटेड कोई परेशानी तो नहीं है, सांस लेने में कोई परेशानी तो नहीं है, बच्चा सीओपीडी का पेशेंट तो नहीं है, इन सारी बातों को अपने डॉक्टर को अवश्य बताएं ताकि डॉक्टर जो है इसका डोज सही से कैलकुलेट करके दे सके या इस दवा के जगह किसी और दवा को डॉक्टर प्रिस्क्राइब कर सके।